फ्रेंड्स, मेरे पास ना बहुत सारी क्वेरी आती है कि भाई belly fat कैसे कम करें, कुछ ऐसा नुस्खा बता दो जिससे belly fat कम हो जाए। वैसे तो मैं आपके साथ बहुत सारे वीडियो शेयर करते रहती हूँ जिसमें मैं आपको अलग अलग तरीके की इजी से इजी, हार्ड से hard, intense exercise, easy exercise सब कुछ बताते रहती हूँ। लेकिन अगर आप एक्सरसाइज की तरफ ज़्यादा फोकस नहीं है या फिर आप ये समझिए कि आपको एक्सरसाइज करने का टाइम नहीं है या मन नहीं करता है, तो ऐसे में आप बिना एक्सरसाइज के किस तरह से अपना belly fat कम कर सकते हैं वो मैं आज आपको बताने वाली हूँ। इसके लिए आज मैं आपके साथ एक बहुत सिंपल सा नुस्खा शेयर करने वाली हूँ। और इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि देखो होता क्या है ना, जैसे कि हम लोग सुनते हैं कि भाई आप ajwain का पानी पी लो तो आपका belly fat कम हो जाएगा, या नींबू पानी पी लो तो आपका belly fat कम हो जाएगा। लेकिन डेली डेली इसको भिगो के रखना, फिर बॉईल करना, फिर ठंडा करना, फिर पीना, वो हमें बहुत ही मतलब मुश्किल टास्क लगता है। बोलता है भाई ये तो नहीं हो पाएगा, रोज रोज तो नहीं हो पाएगा, दो चार दिन करते हैं फिर भूत उतर जाता है तो भूल जाते हैं। बट आज जो मैं आपको नुस्खा बताने वाली हूँ इसमें आपको इतना नहीं परेशान होना, सिर्फ दस मिनट लगेंगे आपको इसको तैयार करने में और फिर दस दिन की छुट्टी, फिर दस दिन तक आपको कुछ भी नहीं करना, बस आपको डेली इसको कंज्यूम करना है। कैसे बनाना है, कितना बनाना है, क्या फायदे हैं, वो सारी चीजें साथ के साथ में डिस्कस करते जाएंगे। तो ये नुस्खा मैं यहाँ बैठ के नहीं बनाने वाली हूँ, इसके लिए मुझे चलना पड़ेगा किचन में। तो चलिए साथ में किचन में चलते हैं और ये नुस्खा बनाना स्टार्ट करते हैं।
सो फ्रेंड्स, किचन में आने के बाद सबसे पहले हम एक पैन लेंगे, पैन को गैस पे रखेंगे और इसको गर्म होने देंगे। इस तरह से पहले आप चेक कर लीजिए, जब ये ऊपर को से गर्म गर्म लगना शुरू हो जाए तो समझ जाइए कि पैन अभी तैयार है और आप इसमें अपने इंग्रेडिएंट्स को डाल सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे ajwain. Ajwain यहाँ पे मैंने एक चम्मच लिया है। आपको जितने दिन का बनाना है उसके हिसाब से आप क्वांटिटी को बढ़ा लीजिए। Ajwain क्या करती है, हमारे डाइजेशन को बेटर करती है और हमारी weight loss में हेल्प करती है। अगर आपको पीरियड्स के टाइम में बहुत ज़्यादा दर्द होता है उसमें आपको काफ़ी आराम देती है और आपकी ओरल हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छी होती है। और अभी हम इसमें ऐड कर रहे हैं एक चम्मच जीरा। अगेन जितना आपने ajwain लिया है उतना ही आपको जीरा लेना है और इनको इस तरह से हल्का हल्का चला लीजिए और इनको रोस्ट होने दीजिए। बहुत ज़्यादा इसको रोस्ट नहीं करना, बिल्कुल एकदम जलाना नहीं है, बस हल्का सा आपको रोस्ट करना है। ध्यान रहे कि ये जो पैन है पहले से ही काफ़ी गर्म है तो आपको ज़्यादा देर तक इसको नहीं चलाना है। अब हम इसमें डाल रहे हैं एक चम्मच fennel सीड यानी कि saunf. ये हरी वाली saunf है जिसको हम एज अ माउथ फ्रेशनर भी खाते हैं और खाना खाने के बाद भी खाते हैं, क्योंकि ये हमारे डाइजेशन को बेटर करती है और इसमें फाइबर अच्छी मात्रा में होता है। तो जिन लोगों को कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम है उनको डेली fennel सीड ज़रूर लेना चाहिए। अब आप देखोगे कि ये जितने भी सीड हमने इसमें डाले सबका कलर हल्का हल्का सा चेंज होने लग रहा है। गैस आपको भी जला के रखनी है, लेकिन बिल्कुल सिम पे रखनी है, बिल्कुल कम आंच पे रखना है। अभी ये देखो हल्का हल्का रोस्ट हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से दालचीनी। ये दालचीनी के स्टिक्स हैं ये, तो ये इसी तरीके से आप स्टिक डाल सकते हैं। अगर आपके पास पाउडर है तो आप पाउडर भी डाल सकते हैं। अब इसको भी हल्का सा रोस्ट कर देंगे, बहुत ज़्यादा देर तक रोस्ट नहीं करना है।
अभी जब आप इनको रोस्ट कर रहे हैं ना तो आपको इसमें बहुत हल्की हल्की सी खुशबू आना शुरू होगी। ध्यान रहे कि ये जलना नहीं है, बिल्कुल सिम आँच पे आपको रख के इसको हल्का हल्का इसी तरीके से रोस्ट करते रहना है। जिन लोगों को गैस की या एसिडिटी की प्रॉब्लम है उनके लिए भी ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हैं और जिन लोगों को ब्लॉटिंग रहती है उनको दालचीनी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करती है। अब आप ये देख सकते हो कि सारे सीड्स भुन गए हैं, बिल्कुल हल्का हल्का इनका कलर भी चेंज हो गया है। तो बस अब हम गैस को बंद कर देंगे। गैस को बंद करने के बाद थोड़ी देर इसको ठंडा होने दीजिए और उसके बाद हम इसको एक ग्राइंडर जार में शिफ्ट करेंगे। ये देखिए हमने इसको मिक्सर में डाल लिया है। मिक्सर में डालने से पहले ध्यान रखिए कि आप इसको थोड़ा सा ठंडा ज़रूर कर दीजिए, बिल्कुल गरम-गरम नहीं डालना और बिल्कुल ठंडा भी नहीं करना, थोड़ा मतलब ऐसे हो जाए कि आप इसको हाथ से टच कर पा रहे हैं। बस जब ये इतना गर्म हो तो आपको इसको ग्राइंडर में डालना है और इसको पीस के इसका एक बिल्कुल फाइन पाउडर बना लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये पाउडर बनके बिल्कुल तैयार है, आप देख सकते हो। इसी तरीके से आपको इसको पाउडर बना लेना है और इस पाउडर को आप किसी भी कांच के जार में रख दीजिए, कांच की शीशी में रख दीजिए। अगर आपके पास एयर टाइट कंटेनर है तो इसको एयर टाइट कंटेनर में रख के अच्छे से बंद करके रख दीजिए। एयर टाइट कंटेनर अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसको कांच की शीशी में करके फ्रिज में करके रख दीजिए। अब बात करते हैं कि आपको इसको लेना कैसे है। तो सबसे पहला तरीका है कि आप सुबह उठ के जब आप पानी पीते हैं उस पानी में इसको आप घोलिए। गर्म पानी ऑब्वियसली आपको चाहिए रहेगा, उसमें एक चम्मच आपको ये डालना है और आपको ये पी लेना है। ये आपके डाइजेशन को बेटर करेगा, फैट बर्निंग में आपकी हेल्प करेगा। बेली फैट अगर आपको बहुत ज़्यादा है, पेट पे मोटापा बहुत ज़्यादा है, तब तो ये बिल्कुल जादू के जैसा काम करेगा। दूसरा तरीका इसको लेने का है कि आप इसको जिस भी शीशी में भर रहे हैं उस शीशी को अपने पास रखें और जब भी आप खाना खाएं तो खाना खाने के बाद आधा चम्मच ये पाउडर लेके आपको गर्म पानी से पी लेना है। अगर आपकी अभी अभी डिलीवरी हुई है, पंद्रह दिन पहले, बीस दिन पहले या कितना भी टाइम हो गया है, तब भी आप इसको ले सकते हैं। बेली फैट लॉस के लिए बहुत ही अच्छा ड्रिंक है। अगर इनमें से किसी भी चीज़ से आप एलर्जेटिक हैं या आपको सूट नहीं करता है तो आप उसको पूरी तरीके से अवॉइड कर सकते हैं। इसको आप इस तरीके से बना के रखिए। ये एक एक चम्मच जो अभी मैंने बनाया है ये आपका तीन दिन बड़े आराम से चलेगा। इसी हिसाब से आप लगा लीजिए कि अगर आपको दस दिन के लिए बना के रखना है तो किस क्वांटिटी में आपको ये चीज़ें बढ़ानी है। जल्दी से ये पाउडर ख़राब होता नहीं है तो आपको ज़्यादा टेंशन लेने की इसकी ज़रूरत नहीं है। इस पाउडर का अगर आप पूरा फ़ायदा देखना चाहते हैं तो प्लीज़ अपनी डाइट पे कंट्रोल ज़रूर कीजिए। अगर आप ओवर ईटिंग करते हैं तो उसको अवॉइड कीजिए और साथ में थोड़ा देर एक्सरसाइज ज़रूर कीजिए। एक्सरसाइज नहीं कर सकते हैं तो आप वॉकिंग कीजिए, वो भी बहुत अच्छा है आपकी सेहत के लिए। इन सब के साथ अगर आप इस चूरन को लेंगे, इस पाउडर का आप यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। आ, मैं पर्सनली भी इसको यूज़ करती हूँ, स्पेशली सर्दियों में। तो जैसे हम लोग भारी खाना खाते हैं, लाइक पूड़ी पराठे वगैरह ज़्यादा खाते हैं, तो ऐसे में तो ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है। तो फ्रेंड्स, आई होप कि आपको ये जानकारी या पाउडर ज़रूर पसंद आया होगा। इस तरीके का और कंटेंट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, फिट रहिए। Thank you.